हे गाइस धाबे से भी जादा बहुत ही स्वादिस्त फूले फूले आलू मटर के पराथे बनाएंगे जिसे खाकर आपको मज़ा आने वाला है आप पक्का ये रेसेपी सबके साथ शेयर करना चाहोगे इतनी जादा टेस्टी बनती है तो सबसे पहले आपको एक बड़ा यहाँ पर कर सकते हो उसके बाद एक हरी मिर्ची और साथ से आठ करी पता को मैंने फाइनली कट कर लिया वो डाला है इसे भी हम प्याज के साथ एक मिनट के लिए और भूलेंगे प्याज को ब्राउन नहीं करना है अब इसमें मैं पांच उबलेवे आलू डाल रहे हूँ मी मैश कर देना है क्योंकि मटर हमने सापुट डाला है तो मैश करना जरूरी है पर पूरे मैश नहीं करना है थोड़ा थोड़ा मैश हो जाए ना वही हमें यहाँ पर चाहिए और दो से तीन मनिट हम इसे भून लेंगे है जब तक जब तक कि आलू मटर कड़ाई का तला नमक जाए सिर चम्मच यह तो मिक्स कर लेना है और इसे एक से दो मिनट हम और भूल लेंगे ताकि सारे वसाले भी अच्छ से पक जाए आप लिए यह लास्ट में इसमें 1 फॉड कप में बारिक कटावा हरा दनिया डाल लाल सकते हो आपको अपको अच्ची जोब डालनी है और मिक्स कर लेंगे और यहां पर यह हमारा मसाला बनके बिल्कुल तयार होचका ट्रस्ट में इस तरीके से जब मसाला बनाओगे तो आप खाते रजाओ के इतना स्वादिस्ट मसाला बना था यह में आपको क्या ही बताओ अब इसको हलका साहम ठंडा होने देंगे तो यहां आप्मश Payie मसाले को मैंने निकाल लिया है नमक टेस्ट जरूर कर लिया बनाने के पहले कहीं नमकों तो नहbaby है अब जो सिंपली मैंने रोटी के लिए अटा लगिया थोड़ा सील लिया है आप इससे जादा भी अगर स्टफिंग पसंद है तो आप डाल सकते हो इससे कम भी डाल सकते हो बट आलो के मसाले में अगर स्टफिंग अची नहीं होगे तो फिर क्या ही मजाने वाला है अब पहले इसे हातों से इस तरीके से दबा कि हम स्टफिंग को evenly फैला देंगे उसके आपको पराठे को बेला है और आप देख सकते हो मतर हमने आधे साबुद भी रखे तो भी पराठा फटेगा नहीं बिल्कुल भी क्योंकि मतर हमने उबाल के डाले थे और मैश भी कर दिया था और जो स्टफिंग वो भी पुरे पराठे में evenly फैली है कही कम कही जादा बिल् अच्छे से पराठे को हम सेख लेंगे और पराठे आप देख सकते हो फूलेंगे हलका साइड से पराठा फट चुका इसलिए वो पूरा नहीं फूल रहा है पकि पूरे पराठे आपके इसी तरीके से फूले फूले बनेंगे और स्टफिंग भी है ना evenly फैलेगी कहीं कम कह जादा बिलकुल भी नहीं रहेगी और गर्मा गरम इसे आप बटर के साथ खाईए या फिर हरी चटनी दही सैलेट के साथ इंजॉई कीजिए बहुत जादा टेस्ट लगता है एक बार यह रेसेपी ट्राइ करना ट्राइ कर दो तो इसके पिक्चर मेरे साथ इंस्टाग्रा कि मैं मेल जाइगा